Hi students and welcome back to bankexamstoday.com. So today I am providing the solution to the IBPS RRB Mock 1. तो officer scale 1 का पहला मॉक जो हमने कल स्टार्ट किया था, तो कुछ एक स्टूडेंट्स ने अपने डाउट्स भेजे हैं, कुछ एक जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है उसका मैं सोल्यूशन जो है अभी प्रोवाइड करूंगा, राइट। वैसे तो सोल्यूशन ऑलरेडी अवेलेबल है, लेकिन फिर भी कुछ एक स्टूडेंट्स को सोल्यूशन देख के भी समझ नहीं आ रहा और बार बार इसमें डाउट्स आ रहे थे, वो मैं बिल्कुल क्लियर करवा रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ये जो Test series है ibps RRB की Test series है, इसको आप bankexamstoday.com पे जाके सीधा जो पहला ये जो टेस्ट है रजिस्टर का बटन है, रजिस्टर कीजिए और आप ये जो है टेस्ट, ये जो पहला टेस्ट है ये फ्री में ज़रूर आप ले सकते हैं, राइट। तो अपने जो क्वेश्चंस हैं ये मुझे आप मेल कर सकते हैं। अगर आपको मुझसे कुछ पूछना है, 1-to-1 counselling चाहिए तो प्लीज़ मुझे कॉल कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। तो सब्सक्रिप्शन का जो लिंक है ये Test series का, ये नीचे डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सिंपल क्वेश्चन सीरीज का एक क्वेश्चन था। तो इस अगर मैं सीरीज को ध्यान से देखूं गाइज, एक बार इसको ध्यान से देखिए, 4 6 15 और ये क्वेश्चन मार्क मुझे फाइंड करना था। 4 से जब 15 में आया तो क्या डिफरेंस लेकर आए हैं? 4 को 1.5 से अगर मैं मल्टीप्लाई करूं, 1.5 गुना, तो ये इसका 6 हो जाता है। 6 जो है इसका कितने गुना 15 बनेगा? 2.5 गुना, राइट। अभी ये एक सीरीज बन रही है, देखिए 1.5 2.5, मोस्ट प्रॉब्ली फिर 3.5 होगा, फिर 4.5 होगा। आपने इस चीज़ को आगे कंफर्म कर लेना है यहाँ पे, तो एग्जैक्टली सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है। 236, ये देखिए ये 1.5 था, ये यहाँ पे 2.5 हो गया, यहाँ पे मान लीजिए 3.5 है, यहाँ पे 4.5 है, तो क्या यहाँ पे 5.5 करेंगे तो क्या आपका ये आंसर आता है? एक बार खुद से करके देखिए। तो मेरे हिसाब से 250 से थोड़ा सा कम है, तो 5.5 पे ये आसपास है। ये एक रफ सा एस्टीमेट अगर मैं अपने दिमाग से लगाऊंगा तो ये 236.25 का 5.5 गुना 1299.375 आता है। तो सिंपली अगर आंसर निकालना है, 15 का 3.5 गुना कितना आ जाएगा आपका, वो आपका आ जाएगा 52.5। ये आपका आंसर है। तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है। बहुत सारे स्टूडेंट्स को इसमें एक डाउट होता है कि सर अभी आप सॉल्व करवा रहे हो तो समझ आ रहा है, लेकिन क्वेश्चन एग्जैक्टली करते हुए समझ नहीं आता। स्टूडेंट्स ये प्रैक्टिस के साथ आपको समझ में आएगा। नंबर सीरीज एक ऐसा चैप्टर है जिसमें आपको लॉजिक जो है वो खुली आंखों से ढूंढना पड़ेगा, तो please try to understand, right. तो let's do the next question. ये 263.25, 175.5, 117, 178, 36। Just give it you know एक लुक दीजिए इसे, लॉजिक समझिए इसमें कितना कितना डिफरेंस जा रहा है। डिफरेंस बहुत ज़्यादा है तो एक चीज़ का ध्यान रखिए कि फ्रैक्शन देखिए कितना बनता है इसका, 2 गुना है, 2.5 गुना है, हाफ है, 2/3 है, 1/3 है। तो एग्जैक्टली ये जो है ये इसका 2/3 है और इस चीज़ को हम यहाँ पे कंफर्म कर सकते हैं। 117 का 2/3 है। ये एक्चुअली ये फंडा जो है कहने को थोड़ा सा आसान है कि सर ने तो बोल दिया ये 2/3 है, बहुत आसान क्वेश्चन है, लेकिन at the time of the exam it is somewhat difficult to solve these kind of questions, क्योंकि ये माइंड में टिक ही नहीं करता। टाइम इतना कम होता है, प्रेशर बहुत होता है, स्ट्रेस बहुत होता है। तो क्वेश्चन बहुत आसान है। बहुत सारे स्टूडेंट्स ने मुझे ये बोला है कि सर बहुत आसान पेपर है, लेकिन at the end of the day अभी तक I think 420 के स्टूडेंट्स जो हैं एग्जाम दे चुके हैं and just I think 2 students हैं, एक तो फेक है, सिर्फ एक स्टूडेंट है जिसका स्कोर 45 प्लस आया है, सिर्फ एक स्टूडेंट का। एंड सीरियसली ये नहीं है कि स्टूडेंट्स ने ध्यान लगा के पेपर नहीं दिया, पूरा टाइम दिया है, तो फिर भी स्कोर बहुत कम आ रहा है। तो you have to work. तो ये सीधा सीधा 2/3 है, ये भी इसका 2/3 है, तो 78 का 2/3 जो है वो इसका सीधा सीधा एक आंसर बनता है जो है 52। तो 52 is our answer. बहुत सिंपल क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन करते हैं 51 62। अभी यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जब मैं देखता हूँ तो मेरे को एक चीज ध्यान में देखने को मिलती है कि ये देखिए, या तो ये जो पहला नंबर, तीसरा नंबर, ये वाला नंबर, इसमें कुछ रिलेशन होता, या A1 number 62 60। अभी ये वाला रिलेशनशिप देखिए, रिलेशनशिप कहाँ पे बिल्डअप होता है, आप ध्यान से देखिए। ये 51 है, ये पहले ये वाले नंबर देखिए, फिर ये वाले देखिए, ये 51 है, 53 है, तो ऑब्वियसली 55 होगा, राइट। तो एक रिलेशनशिप बिल्ड आउट हो रहा है ना। ये 62 है, ये 60 है, ये दो दो माइनस हो रहा है, माइनस, ये 62 में से 2 गया, ये 60 आ गया, ये 60 में से 2 गया, 58 आ गया। अगला नंबर क्या होता, अगर एक नंबर छोड़ के अगर नंबर पूछ लेते तो 58 में से 2 माइनस कर देते। तो बहुत बेसिक सा क्वेश्चन था, कुछ ज़्यादा इतना दिमाग लगाने वाली चीज़ नहीं थी। 55 आंसर था। तो चलिए स्टूडेंट्स अगला क्वेश्चन करते हैं। देखने में तो बड़ा आसान सा क्वेश्चन लग रहा है कि 125 का डबल 250 होता है, उसके बाद ये 36 आ गया, कुछ थोड़ा सा कंफ्यूजन है, फिर भी ध्यान से इसको देखते हैं। 125 और इसमें आपका डिफरेंस है 125 का, और इन दोनों में डिफरेंस है 36 का, राइट। तो यहाँ पे एक फंडा समझने की कोशिश कीजिए, 5 का क्यूब है ये 125 और 6 का स्क्वायर है ये। अभी कुछ समझने की कोशिश कीजिए क्या अगला नंबर हो सकता है। ये भी हो सकता है कि 7 की पावर 1 हो, ये भी हो सकता है 7 की पावर क्यूब हो, ये दो पॉसिबिलिटीज बनती हैं। इसका सोल्यूशन कैसे मिलेगा, यहाँ पे जो है ये तो क्लियर है, या तो 7 का एक पावर होगी या 7 का क्यूब होगा, और उसके बाद यहाँ पे दोनों सिचुएशन के हिसाब से देखना है। यहाँ पे या तो फिर 8 की पावर 0 होती, राइट, या फिर दोबारा से 8 का स्क्वायर होता, राइट। तो ये फंडा समझने की कोशिश कीजिए। तो ऑब्वियसली ये वाला फंडा तो नहीं बनता 1 0, तो यही बनता है 5 का क्यूब, 6 का स्क्वायर, 7 का क्यूब, 8 का स्क्वायर, 9 का क्यूब। अभी 286 में 343, ये जो 7 का क्यूब है इसको अगर हम एड अप करते हैं तो आपका जो आंसर है वो निकल के आ जाएगा बिल्कुल। तो ये जो आपका आंसर निकल के आता है 4 12 और 629 जो है ये आपका आंसर है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, थोड़ा सा आप समझिए इसको, लॉजिक को समझने की कोशिश कीजिए, राइट। ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, सबसे आसान सीरीज के क्वेश्चन होते हैं, 10 सेकंड में भी निकल सकते हैं, 5 सेकंड में भी हो सकते हैं, 1 मिनट में भी हो सकते हैं, तो टाइम सेविंग है ये, राइट। तो अगला क्वेश्चन करते हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये एक्चुअली। तो ये बहुत कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन था, अगर मैं इसको ध्यान से देखूं बहुत पास पास से है नंबर, अगर मैं ध्यान से देखूं ये मल्टीप्लिकेशन वाली सीरीज नहीं हो सकती, मल्टीप्लिकेशन या स्क्वायर वाला इसमें रोल नहीं हुआ क्योंकि नंबर बहुत पास पास है। तो सिंपली सबसे पहला स्टेप क्या होगा मेरा कि भाई इसका डिफरेंस देख लो। तो इसका डिफरेंस 542 और 677 में आपका डिफरेंस पहला बनता है 135। तो इन दोनों में क्या डिफरेंस बनता है 112, इन दोनों में क्या डिफरेंस बनता है 91, इनका तो डिफरेंस पता नहीं है। अभी ये नंबर से मैं क्या पता कर सकता हूँ, तो थोड़ा आगे लिंक बनाइए, डॉट्स को जोड़िए। 135 क्या होता है, 15 को अगर मैं 9 से मल्टीप्लाई करता हूँ, 112 क्या होता है, 14 को अगर मैं 8 से मल्टीप्लाई करता हूँ, 91 क्या होता है, 13 को अगर मैं 7 से मल्टीप्लाई करता हूँ। अगर ध्यान से देखिए 15 14 13 9 8 7, तो अगला नंबर जो होगा वो क्या होगा, ये जो नंबर होगा 12/6, समझ रहे हैं। तो चीज कितनी आसानी से निकल के आपकी अभी आ रही है। सीधा 339 में से 72 माइनस करेंगे तो 267 जो है ये आपका आंसर निकल के आ जाएगा। बहुत सिंपल नहीं कहूंगा मैं यहाँ पे, देखने को अभी मैंने सॉल्व कर दिया, लॉजिक आपको पता चल गया तो आपको बहुत आसान लगा, बहुत समझ में आया, लेकिन ये सॉल्यूशन बताना इंपॉर्टेंट बात नहीं है, लॉजिक कैसे फाइंड आउट करना है ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी ध्यान से देखिए, अगर यहाँ पे सबसे पहले लॉजिक कैसे लगाना है कि ये नंबर बहुत पास पास है, राइट। जब नंबर पास है तो आप उसका डिफरेंस फाइंड आउट कीजिए सबसे पहले। अगर नंबर पास नहीं है, जैसे पिछले क्वेश्चंस में नंबर पास, यहाँ पे भी देखिए डिफरेंस फाइंड आउट कीजिए। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस तो ऐसे हैं कि जिसमें कुछ डिफरेंस की बात नहीं थी, सीधा देखा, देखते ही पता चल जाता है कि जी ये 51 टू 53, ये तो बहुत आसान क्वेश्चन थे। अगला पिछला भी क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पे भी देखिए डिफरेंस, एक पैटर्न में डिफरेंस जो है वो एक डिफरेंस बढ़, मतलब एक पैटर्न चल रहा है। यहाँ पे भी डिफरेंस देख सकते थे लेकिन उसका कुछ खास फायदा नहीं होता, राइट।
तो लॉजिक को समझने की कोशिश कीजिए, किसी भी तरह क्वेश्चन को मोल्ड कर सकते हैं। तो नंबर सीरीज का पिछला भी मैंने एक जो है सेशन कर चुका हूं एक, उसका यूट्यूब का लिंक मैं ज़रूर प्रोवाइड करूंगा, मैंने वो यूट्यूब पे ही अपलोड कर दिया था, तो उसका मैं लिंक ज़रूर प्रोवाइड करूंगा। So let's go to the 32nd question. ये 32वां क्वेश्चन था पेपर का। अभी इसको ध्यान से देखिए, देखने पे थोड़ा सा स्टूडेंट्स कहेंगे कि अप्रॉक्सीमेशन यूज करते हैं, नहीं, यहाँ पे अप्रॉक्सीमेशन यूज नहीं करना है। अप्रॉक्सीमेशन यूज करने की कुछ लिमिटेशंस हैं। Let's directly move to this formula, a the cube minus b the cube. So what is the formula for this? तो कोशिश कीजिए खुद से सॉल्व करने की एक बार। तो this is a minus b, a square plus b square plus a b, right. So this is the simple formula. तो ये जो फॉर्मूला है ये यहाँ पे इंप्लीमेंट हो जाएगा। इसको a मान लीजिए, इसको b मान लीजिए। तो सिंपली क्या करिए, चलिए सॉल्व कीजिए इसको। A minus B सीधा सीधा लिखते हैं 13.74 माइनस 606.67, तो ये सीधा आ जाएगा 13 पॉइंट, मैं तो ज़्यादा इसको सॉल्व भी नहीं करता पेपर में होता तो इसको देखिए, पहली एक लुक से ही इसका पता चल जाता है कि यार ये क्वेश्चन आसान है, कुछ नहीं है इसमें। तो एक चीज़ ध्यान से देखिए, इतना वैसे लिखने की ज़रूरत होती नहीं है पेपर में। तो ये वाला जो पूरा एक पार्ट है इसको इसे माइनस कर, ये कट जाएगा, बिल्कुल कट जाएगा। अभी बचा क्या है आपके पास, 3.74 माइनस ये आपका निकलेगा, ये तकरीबन तकरीबन आपका आ जाएगा 4, राइट। तो 4 is equal to, तो इसकी पूरे की वैल्यू जो है ये आपकी बनती है 4। आपको ये क्वेश्चन मार्क फाइंड आउट करना है, right. X square, question mark को मैंने x मान लिया, x square minus 4 is equal to, तो अभी इसको ध्यान से देखिए इनकी क्या वैल्यूएशन बनती है, ध्यान से देखिए। 12 को अगर मैं सीधा सीधा अगर मैं सोचूं, मैं 12 को अगर 11 से मल्टीप्लाई करता हूं तो भी मेरा बनता है 120 प्लस 12 132, राइट। लेकिन ये जो है 12 को थोड़ा सा तकरीबन तकरीबन और 12 का 1/4 जो है उसको भी एक बार देख लें, 3 बनता है 135 जो है इसको एडअप कर लें। अप्रॉक्सीमेशन भी थोड़ा दिमाग लगा के करें, मतलब ऐसे अगर आप करेंगे, अगर 12 को सीधा 11 से कर देंगे तो थोड़ा आप दूर चले गए ना, 132 पे आ गए, लेकिन एक आदत बनाई है इसे। तो ये आ गया जी आपका 135 प्लस 60 का, ये आ जाएगा यहाँ पे 60, क्योंकि 60 का स्क्वायर होता है 3600। तो this clearly goes to 60। तो it is 195 x square is equal to 199। तो अभी इसके जो ऑप्शन थे वो बहुत दूर थे। अभी x की वैल्यू जो है इसकी तकरीबन तकरीबन निकलती है ±14, राइट। ऑप्शंस में एक अगर तो +14 और -14 ऑप्शन होता तो कंफ्यूजन होता, लेकिन ऐसा नहीं था। ऑप्शन ऐसी थी -14, 20, 12, ऐसे कुछ ऑप्शन, मतलब दूर दूर ऑप्शन थे, बहुत दूर ऑप्शन थे। -14 को मैं आंसर को टिक करता और घर आ जाता। तो सिंपल था, बहुत सिंपल था ये अप्रोक्सीमेशन का क्वेश्चन था ही नहीं actually. Okay students, let's do the next question. इस क्वेश्चन में स्टूडेंट्स एक प्रॉब्लम रह गई थी, यहाँ पे प्लस का सिंबल नहीं था, माइनस का सिंबल था, तो I am really sorry for that. तो इसको हम ज़रूर एडिट कर देंगे। एक क्वेश्चन में प्रॉब्लम थी तो बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये क्वेश्चन गलत हो गया इस वजह से, I really apologise for that. तो इसको मैं ज़रूर ठीक कर दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। 5330। तो सबसे पहले इसका स्क्वायर रूट अगर फाइंड आउट करना है, स्क्वायर रूट फाइंड आउट करने की आपको मैंने टेक्निक सिखाई होगी, बहुत कुछ सिखाया हुआ है वैसे तो, लेकिन पेपर के टाइम में आप ये सब टेक्निक्स यूज़ करना बहुत मुश्किल हो जाता है, राइट। तो मैं आपकी जगह होता तो यही करता कि 7 70 को 70 से मल्टीप्लाई करते हैं तो 4900, राइट। 80 का स्क्वायर भी आपको पता है, राइट। तो इसके बीच में कहीं है तो it is about 73, right, 72 73, क्योंकि आपके आंसर्स बहुत दूर हैं ऑप्शन से, उसमें काफ़ी डिफरेंस था, तो इतना ये ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं डालेगा। ये इसका अगर मैं 72 भी लिख लेता तो भी फ़र्क नहीं पड़ता इतना। तो यहाँ पे देखिए अगर 72 भी होता कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, तो it's okay. Multiply by 1.7, इसको इतना ही रहने दीजिए, बाद में देखेंगे इसको। तो -3.6 को अगर मैं 75 से मल्टीप्लाई करता हूँ, 7.5 को अगर मैं 4 से मल्टीप्लाई करता हूँ तो आप मेरा आता है 30, राइट। लेकिन ये 3.6 है तो यहाँ पे आएगा तकरीबन तकरीबन -28, ये तकरीबन तकरीबन इतना आ गया। तो ये तो सिंपली हो गया 9, राइट, मल्टीप्लाइड बाय 1.78, इसको कर दीजिए एक बार मल्टीप्लाई, राइट। पहले एक बार मल्टीप्लाई कर देते हैं तो 9 दूनी 18 बनता है, लेकिन आंसर आपका बनेगा तकरीबन तकरीबन 16, राइट। करना चाहते हैं, इन डेप्थ करना चाहते हैं तो कर लीजिए। तो पहले तो 9 1 9 ही आएगा, 9 9 72, तो मैं ऐसे कुछ करता हूँ, राइट। ये करने का एक तरीका है, राइट। तो अगर आप यूज़ कर सकते हैं तो कर लीजिए। तो 16.2 है, 16 लिख लीजिए इसको, plus 28 is equal to root x। तो ये आपका टोटल बनता है 4 4 44 का अंडर रूट। अब अगर x की वैल्यू अगर आपने निकालनी है तो ये आपकी तकरीबन तकरीबन कितनी बनेगी, it will be around 2000 के 2000। आंसर जो था, आंसर में ऑप्शन ऐसी थी 2025, 1200, I think थी 9000 ऐसे कुछ, तो 2025 जो है इस ये मैं आंसर टिक करके घर आ जाता है, क्योंकि यही ऑप्शन है, क्योंकि 45 का स्क्वायर जो है ये 2025 बनता है। यहाँ पे मैंने जो है थोड़ा सा कह लीजिए नियर अबाउट पकड़ के चला था, तो इतना सा वेरिएशन चलता है, राइट। तो 2025 को मैं आंसर को टिक करता हूँ, घर आता। So let's move on to the next question, very very important question. तो ये I think ये मैं ऑलरेडी एक पिछले एक सेशन में ये क्वेश्चन करवा चुका हूँ, लेकिन फिर भी स्टूडेंट्स ने पूछ लिया। बार बार पूछना स्टूडेंट्स आपका राइट है, आप मुझे मेल कीजिए, व्हाट्सएप कीजिए या कमेंट्स में डालिए, it's okay, don't feel ashamed. कुछ भी शर्म महसूस मत कीजिए। बहुत सारे स्टूडेंट्स की ये प्रॉब्लम है कि उन्हें लगता है कि यार ये बेसिक क्वेश्चन मैं क्यों पूछूँ, पूछिए प्लीज। तो there are 7 consecutive positive numbers. तो सबसे पहले 7 कंसेक्यूटिव पॉजिटिव नंबर क्या होते हैं? एक तो कंसेक्यूटिव नंबर लिखने का तरीका ये है, positive even numbers, right, x, x plus 2, x plus 4, x plus 6, फिर x plus 8, उसके बाद x plus 10, फिर x plus 12, right. तो ये पॉजिटिव जो है कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इवन नंबर लिखने का तरीका है, राइट। तो उन्होंने बोला average of the square of first and last number, average of squares of first and last numbers is 712, right. बहुत आसान क्वेश्चन है। तो ये क्या बनेगा आपका, अभी अभी इसको सॉल्व कर लेते हैं। X square plus a the square plus b the square plus 2ab divided by कह लीजिए 2 is equal to 712। तो ये तो आपका 2x square हो ही गया, तो ये सभी को 2 से डिवाइड कर देते हैं, राइट। तो ये बन जाता है x square plus 24x, तो ये 712 इधर लेकर आ जाते हैं, तो ये आपका बन जाता है -640 is equal to 0। तो अभी यहाँ पे देखिए फैक्टर्स बनाने हैं आपने, 640 के फैक्टर्स बनाने हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझसे पूछते हैं सर फैक्टर्स कैसे बनाएं, पेपर में आप यहाँ तक तो पहुंच जाते हैं लेकिन इससे आगे नहीं जा पाते। तो ये करने का एक तरीका बता देता हूँ। सिंपली क्या करें, देखिए 640 आ गया तो आपके माइंड में क्या सबसे पहले आता है, 8 का स्क्वायर 64 होता है ना, तो सबसे पहले 80 80 तो आपका आ गया ना, 80 और 80, राइट। अभी इसके जो है वो फाइंड आउट कर लीजिए कि कितने कितने बनते हैं, देख लीजिए। पहले एक तो 10 बनता है, 8 है, 10 8, तो इसी हिसाब से आगे कर लीजिए 5 2, तो ये multiply by 2 multiply by 2 multiply by 2, 5 2 2 multiply by 2 multiply by 2, तो ये सब जगह ये जो रूल है ये बिल्कुल इम्प्लीमेंट हो सकता है। तो एक चीज़ का ध्यान देखिए, ये 2 दूनी 4 दूनी 8 दूनी 16 और एक 32, 32 को जब मैं मल्टीप्लाई करता हूं 20 के साथ, 32 और 20, 32 और 20, ये एक्चुअली यहाँ पे 12 रह गया था, राइट, 32 और 20, 32x minus 20x minus 640, तो ये आपके बन गए थे। तो x की वैल्यू जो है आपकी आ जाएगी, एक तो आ जाएगी आपकी x की वैल्यू -32 और दूसरी आ जाएगी +20। <clears throat> तो ऑब्वियसली प्लस वाली हमने उठानी है, तो इन्होंने पूछा है कि सेकंड लार्जेस्ट नंबर होता है x plus 10 होगा, तो x की वैल्यू हमारे पास 20 ऑलरेडी है, इसमें 10 ऐड कीजिए तो ये आ जाएगा 30, राइट। तो this is your answer. तो चलिए स्टूडेंट्स आज के लिए इतना ही था। <clears throat> आप प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ये Test series. Test series का लिंक जो है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में बिल्कुल प्रोवाइड कर रहा हूँ। अगर आज आपको कोई भी क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा तो प्लीज़ मुझे मेल कीजिए। जस्ट it's like आपको कोई भी doubt है, कुछ भी समझ नहीं आ रहा, not just related to this question, किसी भी और क्वेश्चन के रिगार्डिंग अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आप मुझे जो है मेल कर सकते हैं। इवन कुछ काउंसलिंग चाहिए, अगर आपको कुछ प्रॉब्लम है कॉल भी कर सकते हैं। सब ये जो Test series का सब्सक्रिप्शन का लिंक है ये मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। And the students who are subscribing, जो स्टूडेंट सब्सक्राइब कर रहे हैं उनको हम वर्कबुक्स भी प्रोवाइड करेंगे, sectional टेस्ट भी प्रोवाइड करेंगे और जो रेगुलर बेसिस पे वीडियोस भी प्रोवाइड करेंगे। So it's all in all it's a very good kind of a course, right. तो RRB तक हम एक बहुत अच्छे तरीके से प्रिपरेशन करेंगे officer scale 1 की। ये स्केल 1 का है, राइट। तो आपको पता होगा कि मैं असिस्टेंट लेवल की तैयारी बहुत कम करवाता हूँ, लेकिन this is for scale 1। अगर कोई असिस्टेंट लेवल की तैयारी भी कर रहा है वो भी ये Test series ले सकता है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, कल फिर से मुलाकात होगी दोबारा। और कल का टेस्ट आप जो है ज़रूर लीजिए एंड कल की भी जो doubt clearing session है वो भी प्रोवाइड कराऊंगा। ये अभी मैंने क्वांट का करा है, शाम को रीजनिंग का दोबारा से हम करेंगे, रीजनिंग का भी एक doubt clearing session होगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही। Thank you and have a nice day, bye.